जय श्री राधे, जय श्री राधे। तन्नाम रूप चरितादि सुकीर्तनाननु स्मृत्योरनुक्रमेण रसना मनसी नियोज्य। तिष्ठन ब्रजे तदनुरागी जनानुगामी कालम नयेद अखिलमित्युपदेश सारम। संपूर्ण सिद्धांतों का सार, संपूर्ण शास्त्रों का सार श्रीपाद रूप गोस्वामी जी ने Upadeshamritam में इस अष्टम श्लोक में वर्णन किया। ठाकुर जी के नाम संकीर्तन में, उनकी लीला कथन के वर्णन में अपनी वाणी को नियुक्त कर दे, वाणी को लगा दे, उनके चिंतन में अपने मन को लगा दे, और इस प्रकार से तदनुरागी जनानुगामी, उनके जो अनुरागी जन हैं, उनके जो प्रिय जन हैं, उनके आनुगत्य में श्रद्धापूर्वक धाम में वास करें। इन सभी में प्रधान है तदनुरागी जनानुगामी, उनके अनुरागी जनों का श्रद्धापूर्वक संग। क्योंकि अनुरागी जनों का जब श्रद्धापूर्वक संग करेंगे तो नाम में भी रति हो जाएगी, और यदि अनुरागी जनों का संग नहीं किए श्रद्धापूर्वक तो उनके प्रति अपराध बन गया, तो नाम का प्रथम नाम अपराध है सताम निंदा। तो हमारी जो नाम की साधना है वह में अपराध बन जाएगा। प्रथम नाम अपराध है सत्पुरुषों की निंदा। तो नाम की साधना भी तभी पूर्ण रूप से सार्थक होगी जब अनुरागी जनों का आनुगत्य स्वीकार किया जाए। धाम में भी निष्ठा तभी जागृत होगी जब उन धामनिष्ठ महापुरुषों का संग किया जाए।
संग कैसे किया जाए? श्रद्धा पूर्वक, क्योंकि श्रद्धा के बिना चित्त में ज्ञान की प्रतिष्ठा नहीं हो पाती। कल हम लोग श्रवण कर रहे थे कि प्रहलाद जी ने असुर बालकों को भी उपदेश दिया, हिरण्यकश्यपु को भी उपदेश दिया। हिरण्यकश्यपु के पल्ले कुछ नहीं पड़ा, कुछ समझ में नहीं आया, और असुर बालकों ने उनकी सभी बात मान ली। ते दैत्य सुताः श्रुत्वा तदनुवर्णितम जगृहु निरवद्यत्वात् नैव गुरुवनुशिक्षितम। उन दैत्य बालकों ने समझ लिया कि प्रहलाद जी जो कह रहे हैं यही यथार्थ सत्य है। नैव गुरुवनुशिक्षितम, और जो संडामर्क पढ़ाते थे उस बात को उन्होंने ग्रहण नहीं किया, क्योंकि वास्तविकी वास्तविकी विद्या तो यही है, अध्यात्म की विद्या। भगवान ने भी कहा गीता में, अध्यात्म विद्या विद्या नाम। सबरी विद्याओं में जो अध्यात्म की विद्या है वह मेरा स्वरूप है। उपनिषदों में कहा गया, सा विद्या या विमुक्त है अथवा विद्यामृतम अश्नुते, विद्या से अमृतत्व की प्राप्ति हो, विद्या का स्वरूप जो मुक्ति के लिए हो, जो हमको जन्म मरण की परंपरा से मुक्त कर दे, वह विद्या। तो प्रहलाद जी ने उपदेश दिया, वह उन्होंने ग्रहण कर लिया। हिरण्यकश्यपु को जब उपदेश दिया प्रहलाद जी ने, जह्यासुरम भावमिमं तमात्मनः समम मनोधत्स्व न संति विद्वसः ऋते जितादात्मन उत्पत्तिस्थता तद्धि अनंतस्य महत् समहरणम। ये अनंत भगवान की सबसे बड़ी पूजा है, सबसे बड़ी आराधना है, और तुम सच्चे अर्थों में दिग्विजयी बन जाओगे। दिग्विजयी बनना चाहते हो तो सबसे पहले अपने इन छह शत्रुओं को जीतो, जो अपने घर में बैठे ही हमको लूट रहे हैं। शत्रुन पुरा सन्य विजित्य लुम्पतो मन्यंत एके स्वजिता दिशो दिशा। कितना सुंदर उपदेश दिया, लेकिन समझ में नहीं आया। कारण श्रद्धा का अभाव। श्रद्धा नहीं है तो साक्षात ब्रह्मा भी आकर के समझाएं, बृहस्पति भी आकर के समझाएं, तो भी हमको कुछ पल्ले पड़ने वाला नहीं है।
हनुमान जी महाराज से बड़ा ज्ञानी कोई होगा? हनुमान जी महाराज का परिचय गोसाई जी ने दिया, बुद्धिमताम वरिष्ठम अथवा सकल गुण निधानम अथवा ज्ञानी नाम अग्रगण्यम। सबरे ज्ञानी जितने भी हैं उनमें अग्रगण्य हैं, इतने बड़े विद्वान महापुरुष भक्त आचार्य। बुद्धिमताम वरिष्ठम, दास्य भक्ति के आचार्य हैं हनुमान जी महाराज। और लंकापुरी में गए और रावण को समझाए और कितनी विनम्रता से समझाए। इतना बड़ा महापुरुष उपदेश दे रहा है, समझा रहा है। विनती करहूं जोर कर रावण, मानव तज मद मोर शिखावन। रघुपति चरण हिय तुम धरहु, लंका राज अचल तुम करहु। अरे लंका पे राज्य तो करना चाहते हो, ठाकुर जी के चरणों को हृदय में धारण करो, लंका पे तुम्हारी अचल स्थिति हो जाएगी, सदा सर्वदा के लिए तुम लंकेश्वर हो जाओगे। मोरे कहे जानकी दीजिए, हाँ, और जानकी जी को लौटा दीजिए। और यदि राम जी से विरोध करेंगे तो राम विमुख त्राता नहीं कोपी, कोई आपको बचा नहीं पाएगा। तो हनुमान जी महाराज उपदेश दे रहे हैं, परिणाम क्या रहा? बोला बिहस महा अभिमानी, मिला कपि गुरु हम बड़ ज्ञानी। देखो यह बंदर हमको उपदेश दे रहा है। इतने बड़े महापुरुष में रावण को बंदर ही दिखाई दे रहा हूं। मृत्यु निकट सट आई तो ही लागा अधम सिखावन मोही। अरे मुझे रावण को शिक्षा दे रहा है, लगता है तुम्हारी मृत्यु निकट आ गई है। बताओ क्या परिणाम रहा। और अंत में आदेश दे दिया अपने परिकर को कि कपिके ममता पूछ पर सबहि कहूँ समझाए, और तेल बांध पट बांध, तेल बोर पट बांध पुनि पावक देह लगाए। तो हनुमान जी जैसा महापुरुष वहां पर उपदेश दे रहा है, इतना बड़ा महापुरुष, इतना बड़ा विद्वान, इतना बड़ा भक्त महापुरुष, और रावण की कुछ समझ में नहीं आया। कारण श्रद्धा का अभाव। और विभीषण जी से एक ही वाक्य कह दिया था, कोई लेक्चर नहीं दिया, बहुत बड़ा कोई उपदेश नहीं दिया। विभीषण जी से प्रथम भेंट भई, विभीषण जी अपनी स्थिति निवेदित करते हैं, थोड़े से सशंकित होते हैं कि कबहू के प्रभु जाने अनाथा, करही कृपा भानुकुल नाथा, तामस देह कछु साधन नाही, प्रीति न पद सरोज मन माही। हमारा शरीर तो तामस शरीर है जी, जैसे कछु भजन ना हो पावे। और कभी मुझे अनाथ जान के श्री रघुनाथ जी कभी मुझ पर कृपा करेंगे? तो हनुमान जी ने एक ही वाक्य कह दिया, सुनो विभीषण प्रभु की रीति और करें सदा सेवक पर प्रीति। श्रद्धा थी, आस्था थी, इस वाक्य को गांठ बांध लिया विभीषण जी ने और इसी वाक्य का आश्रय लेकर के लंका का परित्याग करके ठाकुर जी की चरण शरण में चले गए और वहां जाकर के कह दिया, श्रवण सुजस सुन आए हूं। मैंने आपके पवित्र यश को सुना, आपकी उदारता को सुना हनुमान जी महाराज से, तो वाई को आश्रय लेकर के मैं आपकी शरण में आया हूं। तो कहने का तात्पर्य दोनों जगह ही सुंदर उपदेश दियो हनुमान जी ने। विभीषण जी की आस्था थी, विभीषण जी ने ग्रहण कर लिया, उनके जीवन को आधार बन गयो और श्री ठाकुर जी की शरण उन्होंने स्वीकार की। और एक तरफ रावण था, कोई फर्क नहीं पड़ा। दोष बुद्धि थी, श्रद्धा का अभाव था। इतने बड़े महापुरुष में दोष दर्शन कर रहा है रावण, हाँ कि बंदर है, अधम है, ये मुझे शिक्षा देने के लिए आया है, इतना उत्कट मद उसका बढ़ा हुआ है। तो कहने को तात्पर्य श्रद्धा की अतिशय आवश्यकता है। दोष दर्शन से श्रद्धा को ह्रास हो जाए। दोष ही देखना है तो अपना दोष देखना चाहिए, वहां से लाभ होगा। संसार में जहां आसक्ति है वह आसक्ति छुड़ावे के ताईं दोष देखना चाहिए। भगवान ने गीता में कहा, जन्म मृत्यु जरा व्याधि दुख दोषानुदर्शनम। यहाँ दोष देखो, इस शरीर में दोष देखो। भगवान शंकराचार्य ने कहा अपरोक्ष अनुभूति में स्वदोषोनुसंधीयताम, अपने दोष का अनुसंधान करो। इस शरीर में कितने प्रकार के दोष भरे पड़े हैं, संसार में आते हैं, जन्म का कष्ट, मृत्यु का कष्ट, व्याधियों का कष्ट, हाँ इन दोषों को देखो तो संसार से विरक्ति होगी, मन हटेगा। परंतु विडंबना यही है कि जो अत्यंत निकृष्ट प्रकृति के लोग होते हैं वो दोषमय वस्तुओं में तो देखें सो देखें ही, गुणमय वस्तुओं में भी दोष दर्शन ही करवे लग जाए, यह उनकी प्रकृति बन जाए। कोई वस्तु है, गुण पूर्ण है, उसमें गुण ही गुण है, उसमें भी जाकर के क्षुद्रान्वेषण करने लग जाते हैं, उसमें भी दोष दर्शन करने लग जाते हैं। यह जो निकृष्ट प्रकृति के लोग होते हैं उनकी स्थिति होती है।
भागवत के टीकाकार भये हैं श्री बंशीधर जी। श्रीधरी टीका के ऊपर उन्होंने टीका की, तो टीका के आरंभ में उन्होंने एक श्लोक लिखो कि देखो जी, मैं यह टीका लिख रहा हूँ, यद्यपि बड़ी तन्मयता से लिख रहा हूँ, लेकिन फिर भी कुछ खल बुद्धि के लोग होंगे, वह इसमें दोष दर्शन करेंगे, उनकी मुझे कोई परवाह नहीं है, क्योंकि उनकी प्रकृति ही ऐसी होती है। तो उन्होंने एक श्लोक लिखा, खलो मृगयते दोषम गुणपूर्णेषु वस्तुषु बने पुष्प फलाकिरणे पुरीशम इव शूकरः। उन्होंने बताया कि देखो, व्यक्ति की दो प्रकार की वृत्ति होवे, एक शूकरी वृत्ति होवे, एक भ्रामरी वृत्ति होवे। भ्रामरी वृत्ति को तात्पर्य, जैसे भ्रमर होता है, कमल पुष्प विकसित हो रहा है, जल में कीचड़ है, काई है, अन्य प्रकार की गंदगी है, भ्रमर जाएगा न गंदगी को महत्व देगा, न कीचड़ को महत्व देगा, न काई को महत्व देगा, वह उस कमल पुष्प को महत्व देगा और जाकर के कमल पुष्प में बैठ करके उसकी सुगंधी का लाभ प्राप्त करेगा। गुण देखा, इतने दोषपूर्ण स्थान पर भी वह गुण देखो। जैसे परीक्षित जी महाराज, नानुद्विष्ट कलिम सम्राट सारंग इव सारबुक, प्रथम स्कंद में अठारहवें अध्याय में आवे कि कलयुग में उन्होंने नानुद्विष्ट द्वेष नहीं किया, एक विशिष्ट गुण को देख लिया। जैसे सारंग यानी भ्रमर सारग्राही होता है, ऐसे ही सार को देख लिया कि इसमें तो एक विशेष गुण है। तो यह भ्रामरी वृत्ति वही। दूसरी दोष दर्शन की जो वृत्ति होती है वह वंशीधर जी कहते हैं शूकरी वृत्ति होवे। जैसे किसी ने बड़ा श्रम करके किसी वाटिका का निर्माण किया, बगीचा बनाया, वह बगीचा में सुंदर सुंदर वृक्ष हैं, सुंदर सुंदर सुकोमल हरी हरी दूर्वा है, पुष्प विकसित हो रहे हैं, सुंदर सुंदर फल लग रहे हैं, पक्षी कलरव कर रहे हैं, यानी सब प्रकार से सुखद है वह वाटिका। बने पुष्प फला किरणें और वहां में काई सूकर को छोड़ दियो जाए और वह वाटिका में एक कोने में कहीं मल पड़ा हो, तो सूकर किसको महत्व देगा? सुंदर वृक्षों को महत्व देगा, सुंदर पुष्पों को महत्व देगा। वह की दृष्टि कहीं जाएगी? वह की दृष्टि न तो फूलन पे जाएगी, न वृक्षन पे जाएगी, न फलन पे जाएगी, न सुंदर सुकोमल दूर्वा पे जाएगी, न जो सुख पिक आदि पक्षी मधुर कलरव कर रहे हैं उन पर जाएगी। वह की दृष्टि तो वहीं जाएगी, वह कोने में जहां मल पड़ो भयो है। इतनी सुंदर वाटिका में भी वह ने मल खोज लियो। तो यह दुष्ट प्रकृति के लोगों का स्वभाव होता है। बंसीधर जी कहते हैं, खलो मृगयते दोषम गुण पूर्णे सुवस्तु। अनेक प्रकार के गुणों से परिपूर्ण कोई वस्तु है, अनेक प्रकार के गुणों से युक्त कोई व्यक्ति, व्यक्ति है, वायु में जो खल प्रकृति के लोग होवे दोष दर्शन कर लेते हैं, वायु में दोष को अनुसंधान करवे लग जाएं। पुरीशम इव सूकरः, जैसे पुष्प फल आदि से युक्त उस वाटिका में जो सभी प्रकार से सुखद वस्तुएं थी, हाँ, श्रोत्रेंद्रिय के लिए सुंदर शब्द हो रहा है, सुख पिक आदि ध्वनि कर रहे हैं, हाँ, स्पर्शेंद्रिय के लिए सुंदर सुकोमल दूर्वा है, खाने के लिए सुंदर सुंदर फल हैं उस वाटिका में, सुगंधि के लिए सुंदर सुंदर पुष्प हैं। इस प्रकार से अनेक गुणों से युक्त है वो वाटिका। तो वहां में भी उन गुणों को महत्व न दे करके और दोष का अनुसंधान कर रहा है। तो यह निकृष्ट प्रकृति के लोगन की स्थिति होवे दोष दर्शन की। तो जहां दोष दर्शन की प्रकृति होगी वहां पर श्रद्धा कैसे होगी? और जब श्रद्धा ही ना होगी तो चित्त में ज्ञान की अवस्थिति कैसे होगी? है ही ना सके। तो प्रथम जो दोष दर्शन की प्रकृति है याकू छोड़ना चाहिए। और वैष्णवन में तो विशेषकर दोष नहीं देखना चाहिए। वैष्णवन में कहीं शरीरगत या स्वभावगत कोई दोष दिखाई दे तो वह दोष नहीं मानना चाहिए। श्री रूप गोस्वामी जी ने लिखा, बपुगत यानी शरीर में जैसे कोई रोग हो गया, कोई व्याधि हो गई, अथवा कोई कुरूपता है, अथवा वृद्धावस्था है, अथवा स्वभावगत कोई दोष, आलस्य है, कठोरता है, क्रोध है, लोभ है, ऐसी कोई वृत्ति दिखाई दे तो वह को दोष नहीं मानना चाहिए वैष्णवन में। ब्रह्म द्रवत्वमपगच्छति नीर धर्मयि गंगाम भसाम न खल बुदबुद फेन पंखई ब्रह्म द्रवत्वमपगच्छति नीर धर्मयि। जैसे जो जल में बुद्ध बुद्ध फैन होवे ना, वाकू ब्रह्म हत्या को प्रतीक मानो गयो है। लेकिन गंगा जी में वह फैन को कोई दोष ना मानो जाए। गंगा जी ने जल के धर्म को अंगीकार कर लिया, उसमें बुदबुद बुलबुले उठ रहे हैं, फैन आ रहा है, वह फैन से गंगा जी का गंगात्व नष्ट नहीं होता, बाकी जो ब्रह्म द्रवता है वह नष्ट नहीं, नष्ट नहीं होती। तो ऐसे ही बुदबुद और वह फैन गंगा जी के गंगात्व को नष्ट ना कर सके, बाकी ब्रह्म द्रवता को नष्ट ना कर सके। ऐसे ही वैष्णवन में कथनचित कोई यह प्राकृत दोष दिखाई दे, शरीरगत दोष या स्वभावगत दोष, तो वह हमारे प्राकृत चक्षुअन कोई दोष समझना चाहिए, क्योंकि वैष्णव देह तो चिन्मय होता है। महाप्रभु चैतन्य देव ने कहा, प्रभु कहे वैष्णव देह सदा चिन्मय, दीक्षा काले भक्त करे आत्मसमर्पण, सही काले कृष्ण तारे करे आत्मसम। प्रभु कहे वैष्णव देह प्राकृत कभू न है, अप्राकृत देह वैष्णवेर सदा चिन्मय। वैष्णव का देह प्राकृत नहीं होता, वैष्णव का देह अप्राकृत होता है, चिन्मय हो जाता है। जैसे ठाकुर का विग्रह चिन्मय है, ऐसे ही वैष्णवों का देह भी चिन्मय होता है। दीक्षा काले भक्त करे आत्मसमर्पण, सही काले कृष्ण तारे करे आत्मसम। जब वैष्णव दीक्षा ग्रहण करता है, श्री ठाकुर जी के भजन में परिनिष्ठ होता है, सदगुरु श्री ठाकुर जी के चरणन में ले जावे वह वैष्णव को, वाई समय दीक्षा काले भक्त करे आत्मसमर्पण, वह जो वैष्णव अपना आत्मसमर्पण करता है, सही काले कृष्ण तारे करे आत्मसम। वाई समय श्री ठाकुर जी व वैष्णव को अपने समान बनाए दें, चिन्मय विग्रह हो जाता है वैष्णव का। तो उस चिन्मय विग्रह में शरीरगत दोष कोई दिखाई देता है तो हमारे प्राकृत चक्षुओं का ही दोष है। वैष्णव में शरीरगत कोई दोष नहीं है, उनका तो विग्रह चिन्मय हो गया, वहां जरा व्याधि आदि कैसे हो सकते हैं। जैसे आख्यान मिले श्री सनातन गोस्वामी पाद जब झारखंड के जंगलों से होते हुए आए तो मध्य में पिपासा प्यास लगती थी, तो कहीं ऐसा जल पी लिए जिससे उनके शरीर में सर्वत्र खुजली हो गई, खाज जैसी हो गई।
संपूर्ण शरीर में खाज जैसी हो गई। महाप्रभु के समीप गए तो दूर से प्रणाम करते थे। महाप्रभु जी समीप में आए तो एकदम पीछे हट गए। अरे प्रभु, ये आप कहा करो, मेरे शरीर में, संपूर्ण शरीर में खाज है रही है। हाँ वहां में से वो रस जैसा निकल रहा है। महाप्रभु जी ने जाकर और सनातन गोस्वामी जी को अंक में भर लियो। सनातन गोस्वामी जी शक पका रहे हैं कि देखो मेरे शरीर में सब जगह ये पीप जैसी निकल रही है, खाज हो गई है और महाप्रभु जी को श्री विग्रह या में यह लग जाएगी। मन में संकोच कर रहे हैं, महाप्रभु जी ने अंक में भर ली। सनातन वैष्णव का द्रेह प्राकृत नहीं होता, चिन्मय होता है। तो ऐसो शरीरगत कोई दोष दिखाई दे अथवा श्री रसिक मुरारी जी को चरित्र प्राप्त हुए। भक्तमाल जी में रसिक मुरारी जी बड़ी संतन की सेवा करते और प्रतिदिन संतों का चरणामृत ग्रहण करते थे। प्रतिदिन जो भी संत उनके यहाँ आते थे, भंडारा होता था, उनका चरणामृत ग्रहण करते थे। एक दिन अपने शिष्य को उसके अंतर हृदय की बात जानवे के निमित्त आदेश दियो कि लाला सबरे संतन को चरणामृत ला। वह शिष्य गयो तो जितने भी संत विराजमान थे सबका चरणामृत उसने लिया। एक वैष्णव कुष्ठ रोग से ग्रसित थे, तो वह शिष्य के मन में कछु घृणा को भाव उदित है गयो। वह उन संत का चरणामृत नहीं लाया और रसिक मुरारी जी को वह चरणामृत भेंट किया। रसिक मुरारी जी तो इस बात को जान गए क्योंकि वह तो सिद्ध महापुरुष थे। चरणामृत पान किया, शिष्य से कहा, बोले लाला या चरणामृत में वह स्वाद नहीं आयो। सच बता जा मैं बात कहा है, ऐसा तो ना कि कई संत के चरणामृत से तुम को वंचित कर रहे हो। शिष्य ने बताई, बोले गुरुजी हकीकत बात तो यह है कि वह जो कुष्ठ रोग से ग्रसित संत थे उनका चरणामृत मैं नहीं लाया। अरे तूने यह क्या किया, इसलिए चरणामृत में वह आज स्वाद नहीं आया। अपराध करके आया है संत का, जा उन वैष्णव का चरणामृत भी ला। फिर उन कुष्ठ रोग से ग्रसित जो संत थे उनका चरणामृत वह सेवक लाया, रसिक मुरारी जी ने पान किया।
तो कहने का तात्पर्य, वैष्णवन का जो विग्रह है, जो शरीर है, वह चिन्मय होवे। उनको कोई शरीरगत या स्वभावगत कोई दोष दिखाई दे तो जैसे गंगा के गंगात्व को वह बुदबुद और फैन नष्ट नहीं कर सकते, ऐसे उनकी वैष्णवता का वह दोष, उस वैष्णवता को तिरोहित नहीं कर सकते। इसीलिए उन दोषों को नहीं देखना चाहिए। यदि दिखाई भी देते हैं तो हमारे प्राकृत चक्षुओं का ही दोष है। शरीरगत दोष, स्वभावगत दोष, जैसे लोभ की वृत्ति दिखाई दी, क्रोध की वृत्ति दिखाई दी, तो वह क्रोध, लोभ, काम आदि हमारे जैसे नहीं है। जैसे हम जैसे पामर जीवों के चित्त में काम क्रोध की वृत्तियां उत्थित होती हैं और उन्हीं से हम उन वैष्णवन की तुलना कर लें कि साहब क्रोध तो हमको भी आ रहा है और दुर्वासा जी को भी क्रोध आता है, तो दुर्वासा जी के क्रोध की अपने क्रोध से तुलना कर लें। नारद जी ने भी नलकूबर मणिग्रीव को साप दिया, उनको क्रोध आ गया और हम अपने क्रोध की तुलना करें। नहीं, वैष्णवन के मन में कथनचित ऐसी जो वृत्तियां उत्थित होवें तो उनमें मूल होवे श्री ठाकुर जी की इच्छा। वैष्णवों के मन में काम क्रोध आदि की वृत्तियां देखी जाएं तो वो भगवत इच्छा जनित होती हैं। उसमें श्री ठाकुर जी किसी लीला का विस्तार करना चाह रहे हैं। इच्छा भगवान मुख्य गौण लोभ जान के मारसुत गाढ़ धूर आयो गृह पचताई के। सदाव्रती महा-, महाजन जी को आख्यान आवे, वहां प्रियादास जी लिखें कि सदाव्रती जी का संत सेवा का संकल्प था। प्रतिदिन संत सेवा उनके घर में चलती थी और बड़े भाव से सेवा करते थे। तो एक संत को मन कछु ऐसो लगो कि सदाव्रती जी के घर में ही ठहर गए और वहां सदाव्रती जी का एक पुत्र था, वहां से उनकी मित्रता हो गई। संत की मस्ती वाई के साथ में कभी खेलवे निकल जाते। वह सदाव्रती जी का पुत्र एक दिन अनेक आभूषण धारण करके गया था उनके साथ में, स्वर्ण के सुंदर सुंदर आभूषण। संत के मन में लोभ जागृत है गयो और संत ने वाकू मार दियो, वाकी हत्या करके और धूल में वहीं गाड़ दिया गड्ढे में। आभूषण थे, आभूषण स्वयं ले लिए।
इधर सायंकाल की बेला भाई पुत्र घर में नहीं लौटा तो सदाव्रती जी ने ढिंढोरा पिटवाया पूरे नगर में, अरे भाई किसी को हमारा लड़का मिला हो तो हमको सूचना दे दे। और वह संत जी भी साथ में हैं सदाव्रती जी के। लेकिन जब संत जी ने उनके पुत्र को मारा था तो वह घटना किसी अन्य सन्यासी ने देख ली थी। तो सन्यासी आया और सन्यासी ने सदाव्रती जी को कहा कि अरे आपके पुत्र को तो इसी महात्मा ने मारा है, और चलो मैं बता दूं कहाँ गाढ़ा है। सदाव्रती जी को ले गया वह सन्यासी, वह स्थान दिखलाया, देखा तो मृत शरीर मिला पुत्र का। अब सदाव्रती जी ने उपाय सोचा, यदि इसने सबके सामने कह दिया तो उन संत जी को दंडित होना पड़ेगा, <coughs> लोगों की संतों से महात्माओं से श्रद्धा घट जाएगी, साधुओं से श्रद्धा घट जाएगी, तो ये तो बड़ा अनर्थ हो जाएगा। तो सदाव्रती जी ने वहीं उन पर कोप का अभिनय करते हुए कहा, बोले सन्यासी जी मेरे बेटे को तो तुमने ही मारा है। अरे महाराज हमने तो तुम्हारे पुत्र के हत्यारे को बताया और यह आरोप तुम हमारे ऊपर लगा रहे हो। बोले नहीं तुमने ही मेरे बेटे को मारा है और मैं जाकर के अभी राज्य कर्मचारियों को सूचना दूंगा। या तो तुम यह बात किसी से कहना मत कि इन संत ने मेरे पुत्र को मारा है, नहीं तो मैं तुमको ही दंडित करा दूंगा। तो वो तो और सशंकित हो गए, वो सन्यासी जी वहां से चले गए। इधर इन संत जी के मन में कुछ संकोच रहता था कि देखो मैंने इनके पुत्र की हत्या की और वाके उपरांत में मेरो इतनो आदर इतनो सत्कार, मन में संकुचित रहते थे। तो इनकी उदारता देखो, सदाव्रती जी की जो भार्या थी उन्होंने कहा संत जी अपने मन में कछु संकोच अनुभव कर रहे हैं यहाँ रहवे में, और ये चले गए तो घर सूनो सूनो है जाएगा, तो क्यों न ऐसा करो अपनी या छोरी को इनके साथ ब्याह कर दो, तुम्हारा छोरी को ब्याह कर दियो। तो कहने को तात्पर्य, अब संत ने वह छोरा की हत्या करी तो वहां प्रियादास जी लिखते हैं कि इच्छा भगवान मुख्य, गौण लोभ जान के मारो सुत गाढ़ो धूर गृह आयो पछताए के। जो संत के मन में वह लोभ की इच्छा जागृत भई, बा में इच्छा भगवान मुख्य। जो लोभ की वृत्ति जागृत भई, बा में इच्छा भगवान मुख्य गौण लोभ जान के।
सदाव्रती महाजन के पुत्र को संत जी ने मारा, उसमें भगवान की इच्छा प्रधान थी, लोभ की वृत्ति तो गौण थी। क्योंकि भक्त के मन में भक्ति प्रवृत्ता रजोस्तमोपहा, ये रजोगुण की तमोगुण की वृत्तियां का तो उन्मूलन ही है जाए जब भक्ति को उदय होवे हृदय में। तो वहां भगवान की इच्छा प्रधान थी। कहने को तात्पर्य, वैष्णवन के मन में कभी कभी ये वृत्तियां उत्थित होवें तो वहां भगवत इच्छा जनित। भगवान की इच्छा क्यों थी? तो अंतिम जो क्षप्य प्रियादास जी ने लिखा वहां में बतायो कि अपने भक्त का कीर्ति वर्धन करना चाह रहे थे, सुयस वर्धन करना चाह रहे थे, सदाव्रती जी की भक्त निष्ठा को प्रकट करना चाह रहे थे। अंत में सदाव्रती जी के गुरुजी आए और उन्होंने पुत्र को जीवित कर दिया। तो वहां अपने भक्त की महिमा को प्रकट करने के लिए ठाकुर जी ने ये लोभ की वृत्ति जगाई उन महात्मा जी के हृदय में। तो भगवान इच्छा प्रधान गौण लोभ जान के, कहने का तात्पर्य कोई स्वभावगत दोष दिखाई देता है तो वो भगवत इच्छा जनित ही होता है। नारद जी महाराज ने तपस्या की, काम पर विजय प्राप्त की, मन में अभिमान आ गया कि मैंने काम को जीत लिया। शिव जी के सामने जाकर के अपनी प्रशंसा करने लग गए। शिव जी ने कही चलो हमसे करी सो करी, लेकिन ठाकुर जी के सामने मत करियो अपनी प्रशंसा। वह नारद जी अपनी प्रशंसा करने लग गए तो ठाकुर जी ने लीला रची, माया से एक नगर बनाया और वहां में एक राजा था, उसकी कन्या मोहिनी, जिसका स्वयंवर होने जा रहा था। तो नारद जी महाराज वहां पहुंच गए। कन्या को हाथ देखो, बोले याको बर तो बड़ा बलवान होगा, धनवान होगा, यशस्वी होगा। नारद जी के मन में भावना जागृत हुई, क्यों नहीं आते, मैं ही ब्याह कर लूं। ब्याह की भावना जागृत है गई, लेकिन अब ब्याह कैसे करूं, क्योंकि ये तो राजकुमारी है और हम बाबा जी हैं, तो कछु वैसा स्वरूप भी तो चाहिए। अब नारद जी की यह स्थिति ऐसी भई कि अब भजन में, जप में, तप में मन ना लग रहा। कहाँ तो कामदेव ने कितनो नाच गान कियो और उनकी वृत्ति को खींच नहीं पायो, उनको भजन से डिगा नहीं पायो, और कहाँ यह स्थिति आ गई कि जब तक भजन होए नहीं ते काला, भजन है ही ना रहो, और कई विधि मिले ही हा विधि बाला, और कैसे या से ब्याह हो।
नारद जी ने विचार कियो, चलो ठाकुर जी के समीप में चलें। भगवान के समीप में गए और प्रभु से प्रार्थना की, प्रभु मन में कछु ऐसी इच्छा उदित भई है तो हम चाहें आप हमको अपनो स्वरूप दे दो, यानी आप हमको सुंदर बनाए दो। सुंदर रह जाएंगे तो अपने आप ब्याह करेगी। तो भगवान ने सुंदर तो नहीं बनाए, बंदर बना दिए, बंदर का मुंह दे दिया नारद जी को। अब वहां आए जहां स्वयंवर था, वहां श्री ठाकुर जी स्वयं राजकुमार बन के आ गए और वह मोहिनी ने श्री ठाकुर जी के गले में ही वरमाला डाल दी। अब नारद जी तो हक्के बक्के रह गए, हम तो बड़ी आशा लगा के यहाँ आए थे। इधर शिव जी के गण नारद जी को उपहास कर रहे थे। तो गणन ने कही, महाराज जाके ने अपनी शकल तो देख लो पहले। तो नारद जी गए और जल में जब अपनी शकल देखी तो बंदर को स्वरूप। अब तो बड़े खींचे, बोले देखो भगवान ने ही हमारे साथ धोखा कर दिया, ये सदा से धोखेबाज रहे हैं। समुद्र मंथन हुआ था, जहर शिव जी को पिला दिया और अमृत देवताओं को पिला दिया और लक्ष्मी जी को लेकर के स्वयं चले आए। सदा से धोखेबाज रहे हैं, तो अब तो मैं साप दे दूंगा। अब देखिए काम की वृत्ति भी जागृत भई उनमें, विवाह की इच्छा जागृत भई और यहाँ क्रोध की वृत्ति भी जागृत भई। और ठाकुर जी सामने आए मोहिनी को लेकर के, तो एकदम कोपावेश में नारद जी ने साप दे डाला। आपने मेरा वियोग कराया है, मैं विवाह करना चाहता था इससे, तो मैं भी साप देता हूं, आपको भी अपनी प्रिया से वियोग सहन करना पड़ेगा। दूसरा, मुझे बंदर की शकल दी है तो साप देता हूं कि बंदर ही फिर तुम्हारी सहायता करेंगे। भगवान मुस्कुरा रहे हैं और जब साप दे दिया, साप लीला हो गई, तो मोहिनी जी वहां से अंतर्हित हो गई, क्योंकि वो तो माया थी। अब देखा भगवान अकेले हैं, नारद जी को होश आया, अरे राम जी यहां मैंने क्या कर डाला। तब नारद जी चरणों में गिरे और नारद जी ने प्रार्थना की, मृषा हो मम शाप कराला। प्रभु यह तो बड़ा गड़बड़ हो गया, अब तो मैं ये चाहूं ये मेरा साप मृषा झूठो है जाए। तो भगवान क्या बोले, मम इच्छा कह दीन दयाला। नारद जी या मैं आपको कोई दोष ना, ये तो सब मेरी इच्छा से भयो है। कहने को तात्पर्य, यहाँ काम की वृत्ति उदित भई, लोभ की वृत्ति उदित भई, ये भगवत इच्छा जनित, और वहां से लीला को विस्तार भयो, रामायण की भूमिका बन गई।
तो कहने को तात्पर्य, वैष्णवन में, सिद्धन में कोई ऐसो स्वभावगत या शरीरगत दोष होवे भी तो वाकू प्राकृत भाव से नहीं देखना चाहिए। ये अपने प्राकृत चक्षु ने कोई दोष है सके। जो वैष्णवन में, सिद्ध महापुरुषन में कोई ऐसी वृत्ति उदित होवे तो वह भगवत इच्छा जनित होती है, और हम लोगों के अंतर मन में ऐसी वृत्ति उदित होती है तो वह माया जनित, माया से उत्थित होती है। तो यह नहीं कि हमको क्रोध आया, दुर्वासा जी को क्रोध आया, नारद जी को क्रोध आया, तो हम में और उनमें अंतर ही क्या रहा, अपनी समानता करवे लग गए। नहीं। तो कहने को तात्पर्य, दोष दर्शन वैष्णवन में होगो तो श्रद्धा की उत्पत्ति ना है पावेगी, अपराध है जाएगो, श्रद्धा की उत्पत्ति ना है पावेगी तो ज्ञान चित्त में स्थिर ना हो पावेगो। तो इसीलिए श्रद्धा पूर्वक दोष दर्शन से रहित होकर के श्रद्धा पूर्वक श्री ठाकुर जी के अनुरागी जनन को संग किया जाए और या भांति ब्रज में वास किया जाए, यही समस्त उपदेशों का सार है। जय श्री राधे।